आप देख रहे हैं साधना और समाधान आज मैं आपको माता काली जी का एक ऐसा सिद्ध तोटका जो निम्बू और लौंग के द्वारा आप कर सकते हैं और जब आप इस तोटके की विदी को अपनाएंगे तो आदशक्ती माता काली आपकी चारों दिशाओं में पून रूप से रक्षा करेगी तो क्या है रक्षा तोटका निम्बू और लौंग के द्वारा तो देखते हैं इस वीडियो के मादिम से साधना और समाधान के लिए गाड़ी वहान की शरक्षा के लिए आपके कारोवार के शरक्षा के लिए बहुत से मंतर बहुत से उपाए और टोटकों की जानकारी में आपको देता रहता हूं लेकन हर व्यक्ति मंतरों का उचारन भी नहीं कर सकता कोई बड़ा अनुष्ठान नहीं कर सकता तो उनके लिए मैं आज जो मताकाली जी का शरक्षा टोटका है एक निम्बू और लौंके द्वारा तो जहे आपकी चारों दिशाओं में हर बुरी वादा से आपकी शरक्षा करेगा कैसी भी कोई बुरी विद्ध्या कैसी भी कोई नेग्टिविटी अगर आपके घर के उपर है जा फिर आपके सरीर के उपर है आपके कारोबार के उपर है आपकी गाड़ी वान के उपर है तो माता काली निम्बू और लाउंग के इस टोटके के द्वारा आपकी रक्षा करेगी और जह जो टोटका है किसी भी दिन आप इस टोटके की विदी को अपना सकते हैं और जह ऐसा टोटका है अगर घर पर बार में किसी को नदर भी लगी हुई है जा कोई हाई बादवा है आपके उपर जा किसी की टोक लगती है आपको बार-बार तब भी आप इस टोटके की विदी को अपनाएंगे तो नेग्टिविटी हर बुरी शक्ति की ही काट करेगी माता काली और अगर आपको घर परवार में बुरी वादा कोई नेक्टिविटी अगर आपको दिख रही है कोई परशाई नदर आ रही है तब भी आप इस टोटके के विदी को जब अपनाएंगे तब भी माता टाली नेम्बू लौंग के टोटके के द्वरा आपकी पूर्न रूप से शरक्षा करेगे लेकिन कुछ लोग देखो जो गाएं वहस पालन का भी काम करते हैं कई वार उनको भी टोटक लग जाती है दूर बगएरा को जो टोटक लग जाती है तो उसका भी निवार्न करेगा जह जो नेम्बू लौंग का टोटका है अगर आपके बच्चों को कोई टोक लगी हुई है जा कोई बुरी बादा है तब भी आप इस टोटके की विदी को अपनाएं तो जो भी कोई विद्या में रिकावट आ रही है जो भी व्यक्ति जो भी बालक विद्या पढ़ते हैं अगर उनको कोई रिकावट उत्पन हो रही है तब भी आप इस टोटके की विदी को अपनाएं तब भी माता काली आपकी शरक्षा करेगी निम्बू लौंग के इस टोटके की द्वारा तो जह जो टोटका है कोई भी इस तरी कोई भी पुरश इस टोटके की विदी को अपना सकते हैं और माता काली आपकी चारों दिशाओं में रक्षा करेगी तो इसके लिए आपने एक सावत निम्बू लेकर आना है और पांच आपने लॉंग लेकर आने है और उसके बाद आपने अपने घर के आंगन में थोड़ी सी अगनी चेतन करनी है पहले गोबर के कंडे को जलाने के बाद भी अगनी चेतन कर सकते हैं पूर की टिकिये भी जला सकते हैं जा फिर आप एक चोटा सा सरसों के तेल का दीपक भी जला सकते हैं जा फिर जब आप अपने घर के मंदर में पाठ पुजा करते हैं जहां पर जो जोद पर चंड करते हैं तो उसके द्वारा भी आप इस विदी का पर जोग कर सकते हैं पहले नेम्बू को आपने साफ पानी से धो लेना है धो लेने के बाद आद शक्ति माता काली का ध्यान धरें कि है आद शक्ति माता काली आप हमारी शरक्षा करें चारों दिशाओं में जो भी कोई बुरी वादा है जो भी कोई नेक्टिविटी है आप उसका निवार्न करें हम आपकी शर्न में आए हैं आप दुष्टों का संहार करो और अपने भगतों की रक्षा करो ऐसी वेंति करने के बाद जो वह है निम्बू है उसके चारों भागो में आपने एक एक लोंग गाड़ देना है चार लोंग लगा देने हैं एक निम्बू में और एक लोंग जो शेश बचा है तो वह है चार लोंग एक निम्बू और जो शेश लोंग है उसको अपने हाथ में उठा लें और जहां पर भी आपने अगनी चेतन की है जा जोती प तेल डाल दें उसके बाद उसके उपर से साथ वार उल्टा एंटी कलॉक वाई जवार लें या कपूर की टिकिया को जलाने के बाद उसके उपर से भी साथ वार एंटी कलॉक वाई जवार लें और जो आपने जोती परचंट की है उसके उपर से भी साथ वार वार लें और उस जा कपूर के टिकिया के उपर जा फिर जोत के उपर उसको रख देना है जला देना है एक लोग को उसके बाद पूरे घर में जो नेम्बू है लेकर घूम जाएं जहां पर भी आपको लगता है को को रकावट है तो पूरे घर में इसको गुमाएं जहां पर आपकी गाड़ी वहान है उसके उपर से इसको गुमाएं और जितने घर में व्यक्तिय हैं उनके उपर से इसको गुमाएं साथ वार उल्टा एंटी कलॉक बाज़े उसके बाद इस नेम्बू को जिसमें चार लोग लगाएं, इसको घर से वहर आपने फैंक देना है, घर से वहर इसको कहीं भी आप फैंक दें, अपनी देहलीज के वहर, तो इस से माता काली का आपके घर में पहरा लग जाएगा, और हर बुरी वादा दूर होगी, और माता का उपर गाड़ी बान के उपर तारो बार के उपर जा फिर कोई आप पसू बालन का काम करते हैं जहां पर भी आपको लगती है कि नेक्टिविटी है वहीं से इस निम्बू को जिसमें चार लॉंग लगा हैं साथ बार गमा ले चार जो आपने इसमें देखो लॉंग लगा हैं चारों दिशाओं में जो भी कोई बुरी शक्ति आपका बुरा कर रही है तो उसका निवार्न करेगी माता काली और आपके घर की शरक्षा करेगी पूर्न रूप से तो माता काली का जे शरक्षा उपाए है निम्बू और लौंग के द्वारा आप एक बार इस उपाए को कर कर देखें रात तरी के समय जब सुरह आस्त हो जाए तो एक चम्त कार के रूप में माता काली की शक्ति हमेशा आपके साथ चलेगी वेडियो बड़िया लगी लाइक शेयर करें साधनों समाधा जैनल को सबस्क्राइब करें तो फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ अब आपको निराश होने की जरूरत नहीं गुरुजी से घर बैठे हर समस्या का समाधान पाने है तू जैसे घर का कीलन मन चहा वशी करण करवाने के लिए आप सिद्ध सामगरी किट वशी करण किट सिद्ध यंद्र सिद्ध माला प्राप्त कर सकते हैं और गुरुजी से के लिए स्क्रीन पर दिये गए नंबरों पर आप बुकिंग कर सकते हैं